Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, 2213 post Bihar daroga PT exam जो कि 26 दिसंबर 2021 को लिया जाएगा, उसके लिए सामान्य ज्ञान का जो हम लोगों ने 500 प्लस अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन का सीरीज स्टार्ट किया था, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग सेट नंबर टू को कवर करेंगे। इससे पहले हमने पहला वीडियो कवर किया हुआ था, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को यानी कि घंटे के निशान को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बिहार दरोगा से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो हम लोगों ने न्यू सीरीज स्टार्ट किया हुआ है 500 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, इसमें आपको history, polity, geography, economics, science तथा स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस मिलेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज है फ्रेंड्स, इसको आप लोग मिस मत कीजिएगा। देखिए आज के सेशन का पहला क्वेश्चन हमारा कि टेराकोटा आर्मी टेराकोटा की मूर्तियां का एक संग्रह किस देश के पहले सम्राट की सेनाओं को दर्शाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोशिश कीजिएगा आप लोग पाँच से सात सेकंड के बीच में अपना आंसर बताने के लिए। उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो ध्यान दीजिएगा, टेराकोटा सेना, टेराकोटा योद्धा एवं अश्व टेराकोटा की मूर्तियां जो हैं, यह चीन के प्रथम सम्राट किन सी हुआंग, यहाँ पर मैं नाम लिख दे रहा हूँ किन सी हुआंग, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, चीन के प्रथम सम्राट किन सी हुआंग की सेना का निरूपण करती है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। वीडियो के लास्ट में आप सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आपको बता दूं फ्रेंड्स कि इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के क्वेश्चन नंबर 53 तक को कवर कर लिया था और आज हम लोग 54 से कवर कर रहे हैं, ठीक है। पहला वाला आप पार्ट जरूर देख लेंगे। देखिए वर्ष 1971 में स्वतंत्रता की घोषणा के बाद बांग्लादेश के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Tajuddin Ahmad. वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि बांग्लादेश के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे तो शेख मुजीबुर रहमान थे। वर्तमान में अगर हम बात करते हैं तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना हैं और वर्तमान में बांग्लादेश के राष्ट्रपति अब्दुल हामिद हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष शुरू हुई थी? फ्रांस की जो राज्य क्रांति थी यह सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवां, ध्यान रखेंगे लुई सोलहवां, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, बिल्कुल आप लोग क्लियर रखेंगे इसको, लुई चौदहवां, कंफ्यूज मत होइएगा। फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लुई सोलहवां के शासनकाल में हुई थी और उस समय फ्रांस में पूछा जाता है कि किस प्रकार की व्यवस्था थी, तो उस, उस समय सामंती व्यवस्था थी, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सत्रह सौ नवासी ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि विश्व के इतिहास में वह पहली सभ्यता कौन सी थी जिसमें शिक्षा व प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर सरकारी कर्मचारियों की चयन की प्रणाली थी?
तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चीनी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 58 देखिएगा कि नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का निवासी था? तो देखिए नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म जो है 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में, ध्यान रखेंगे 15 अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को जो कोर्सिका द्वीप है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आपको कोर्सिका द्वीप, ठीक है, यहीं पर इसका जन्म हुआ था। और इसके पिता का नाम था कार्लो बोनापार्ट। इसके पिता का क्या नाम था? कार्लो बोनापार्ट था, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। 1804 में, 1804 में नेपोलियन जो था ये फ्रांस का सम्राट बना था। और 1815 में जो वाटरलू की लड़ाई हुई थी इसमें नेपोलियन बोनापार्ट हार गया था और इसको बंदी बना करके सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया था, जहां पर 1821 ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई थी। तो मृत्यु पूछा जाए तो 1821 ईस्वी में कहाँ पर? सेंट हेलेना द्वीप पर। जन्म कहाँ पर हुआ था? तो कोर्सिका द्वीप पर हुआ था। फ्रांस का यह निवासी था। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि इंग्लैंड में न्यू कैसल है। देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने 2008 से लेकर के अब तक जितने भी बिहार दरोगा में प्रश्न पूछे गए हैं उनको हमने सब्जेक्ट वाइज कवर किया हुआ है। हिस्ट्री का हमने अलग वीडियो में, पॉलिटी का अलग वीडियो में, ज्योग्राफी का अलग वीडियो में और साइंस का अलग वीडियो में। उन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ हमने न्यू प्रैक्टिस सेट को भी कवर किया हुआ है जिसमें बिल्कुल 2021 के करंट अफेयर्स दिए गए हैं। सभी वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जरूर देख लीजिएगा। बिल्कुल कम समय बचा हुआ है आपके पास। देखिए इंग्लैंड में न्यू कैसल जो है ये क्या है? यह एक शहर है, ठीक है। न्यू कैसल जो है यह इंग्लैंड का एक घनी आबादी वाला शहर है। इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। इंग्लैंड की महारानी का जो निवास स्थान है उसको कहा जाता है बकिंघम, बकिंघम पैलेस। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ बकिंघम पैलेस कहा जाता है। और इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री का निवास स्थान है उसको कहा जाता है टेन डाउनिंग स्ट्रीट। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ टेन डाउनिंग स्ट्रीट, ठीक है, स्ट्रीट। तो इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। और फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए फ्यूहरर उपाधि किसे दी गई है? तो फ्यूहरर की जो उपाधि दी गई है ये दी गई है हिटलर को। Option number A right answer हो जाएगा, ठीक है, हिटलर को। इसको लिटिल कारपोरल भी कहा जाता है। इसकी आत्मकथा क्या है? माई कैम्फ। माई कैम्फ हिंदी में इसको क्या कहा, क्या कहा जाता है? मेरा संघर्ष, ठीक है। तो ये हिटलर की आत्मकथा है। उसके बाद देखिएगा कि पुनर्जागरण आंदोलन सबसे पहले शुरू हुआ था। ये स्पेशली ये सीरीज़ आपके एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए चलाया जा रहा है। जो भी बचे खुचे प्रश्न हैं, जो शेष प्रश्न रह जाएंगे, सभी इससे कवर हो जाएंगे आपके। जितना आपने पढ़ा हुआ है और जो बच गया है इस वीडियो को देखने के बाद, इस सीरीज़ को देखने के बाद सब कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। तो देखिए पुनर्जागरण आंदोलन जो है यह सबसे पहले इटली के फ्लोरेंस नगर से शुरू हुआ था, ठीक है। यहाँ मैं नाम दिख रहा हूँ किस नगर से, तो फ्लोरेंस नगर से यह शुरू हुआ था, ठीक है।
तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इटली। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर 62 कि निम्नलिखित में से किस देश ने द्वितीय विश्व युद्ध में पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया था? तो देखिए पर्ल हार्बर पर आक्रमण जो है जापान ने किया था और इसी आक्रमण के बाद 8 दिसंबर, ठीक है, 8 दिसंबर 1941 को जो है अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में कूद पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत एवं पाकिस्तान के बीच किस वर्ष ताशकंद समझौता हस्ताक्षरित हुआ था? तो देखिए ये ताशकंद समझौता जो है ये 10 जनवरी 1966 को, ठीक है, ध्यान रखेंगे डेट सहित, 10 जनवरी 1966 को तत्कालीन भारत के प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी और पाकिस्तान के तत्कालीन सेना के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था जनरल अयूब खान, इन्हीं दोनों के मध्य हुआ था। और कहाँ पर हुआ था? तो उज्बेकिस्तान के ताशकंद शहर में हुआ था। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा 1966 में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो थे ये कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल थे। अच्छा, भारत की आज़ादी के समय पूछा जाता है कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो क्लीमेंट एटली थे। ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा। देखिए कार्ल मार्क्स थे, तो कार्ल मार्क्स जो थे एक जर्मन दार्शनिक थे। द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो और दास कैपिटल इनकी रचना है, ध्यान रखेंगे द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो और दास कैपिटल। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जर्मन चिंतक। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए मार्टिन लूथर किंग को जाना जाता है? तो इन्होंने रंगभेद के विरुद्ध जो है आंदोलन किया था। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चीन की विशाल दीवार के निर्माण का श्रेय किसे जाता है? चीन के विशाल दीवार का निर्माण जो है यह चीन के प्रथम सम्राट किन शी हुआंग ने किया था। ठीक है, अभी हमने शुरू में ही टेराकोटा सेना के बारे में, टेराकोटा सैनिक के बारे में पढ़ा था, तो वहीं जो चीन के प्रथम सम्राट थे किन शी हुआंग, इन्हीं के द्वारा जो है चीन के दीवार का निर्माण किया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसका निर्माण प्राचीन इनकस, यहाँ पर अंग्रेजी में भी लिखा हुआ है, द्वारा किया गया था? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर जो हो जाएगा इसका हो जाएगा option number C, Machu Picchu. और देखिए ये माचू पिचू जो है यह दक्षिण अमेरिकी देश पेरू में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, और यह विश्व के जो सात अजूबे हैं उसमें यह शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि बर्लिन की दीवार को किस वर्ष ध्वस्त किया गया था? बर्लिन की दीवार को जो है ध्वस्त कब किया गया था? तो देखिए इसको ध्वस्त किया गया था उन्नीस सौ नवासी में, और इसकी गिरने के बाद 3 अक्टूबर 1990 को, ध्यान रखेंगे 3 अक्टूबर 1990 को पूर्वी और पश्चिमी जर्मनी ने एक साथ मिलकर के एकीकृत जर्मनी का निर्माण किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वर्ष 1799 में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन थे जिन्हें जनरल परवेज मुशर्रफ के नेतृत्व में एक सैन्य तख्ता पलट से परास्त किया गया था? तो उस समय कौन थे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री? तो ये नवाज शरीफ थे। Option number C right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि पृथ्वी के अध्ययन को किस नाम से भी जाना जाता है? तो अंग्रेजी में इसको कहा जाता है जियोलॉजी। यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ जियोलॉजी, ठीक है फ्रेंड्स, और हिंदी में इसको भूगर्भ शास्त्र कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। पृथ्वी के बाह्य पटल पर उपलब्ध दूसरा सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? तो देखिए पहला पूछे तो ये ऑक्सीजन होगा, दूसरा पूछा गया है तो ये सिलिकॉन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि आप फेलिथियो द्वीप में हैं तो आप किस देश में होंगे? यानी कि सीधे सीधे पूछा गया है कि ये जो फिलिथियो द्वीप है यह किस देश में स्थित है? तो यह मालदीव में है, ठीक है फ्रेंड्स। मालदीव की राजधानी कहाँ है? मालदीव की राजधानी माले है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत किलिमंजारो किस देश में स्थित है? तो देखिए पूर्वी अफ्रीका के तंजानिया के उत्तर पूर्व में लगभग भूमध्य रेखा पर यह स्थित है किलिमंजारो। इसकी ऊंचाई लगभग 5895 मीटर है, लगभग मैं, मैं बता रहा हूँ 5895 मीटर है। राइट आंसर हो जाएगा तंजानिया। देखिए पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? तो ये माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है ये आपको एग्जैक्ट याद रखना है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर, ठीक है। ये आठ सौ मीटर अब बढ़ गया है, तो आप ये एग्जैक्ट आंकड़ा ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मरियाना ट्रेंच जो है यह किस महासागर में स्थित है? तो मैरियाना ट्रेंच जो है यह विश्व का सबसे गहरा सागरीय गर्त है और यह जो है कहाँ पर है? तो यह है प्रशांत महासागर में। Option number C right answer हो जाएगा। टोंगा गर्त भी पूछा जाता है, टोंगा गर्त कहाँ है? तो टोंगा गर्त भी प्रशांत महासागर में भी है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि स्वेज नहर भूमध्य सागर को किस सागर से जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को ये लाल सागर से जोड़ती है। अच्छा, ये जो स्वेज नहर है इसका निर्माण कब हुआ था? तो अठारह सौ उनहत्तर में। इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो इसका राष्ट्रीयकरण 1956 में मिस्र के द्वारा किया गया था, इजिप्ट के द्वारा, ठीक है। इसको भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हिम नदी यानी कि ग्लेशियर किससे बनती है? तो ये बनती है बर्फ के जमाव से। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा विक्टोरिया झरना, ठीक है, विक्टोरिया जलप्रपात पूछा गया है, ये कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये कहाँ है? ये अफ्रीका में है, जाम्बेजी नदी पर है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। निम्नलिखित प्राकृतिक घटनाओं में से कौन सी घटना भूकंप का कारण बनती है? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो ज्वालामुखीय विस्फोट हो जाएगा, ठीक है, ज्वालामुखीय विस्फोट राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए टकला माकन या टकला मकान जो भी आप पढ़ें, ये मरुस्थल जो है कहाँ स्थित है?
तो ये जो है चीन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि नक्शे के अध्ययन को क्या कहा जाता है? नक्शा का जो अध्ययन है उसको कार्टोग्राफी कहा जाता है, ठीक है। कार्टोग्राफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। सुंदर लिखावट जो होता है उसको कैलीग्राफी कहा जाता है। रेशम का उत्पादन कहाँ आरंभ हुआ था? तो फ्रेंड्स ये चीन में हुआ था। Option number B right answer इसका हो जाएगा। देखिए अब यहाँ से आपको भूगोल के क्वेश्चन मिल रहे हैं और अगला सीरीज भी हमारा होगा उसमें भूगोल के प्रश्न होंगे। फिर आपको साइंस भी मिलेगा, पॉलिटी भी मिलेगा, सारा सब्जेक्ट यहाँ पर आपको मिलेंगे। ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? तो ये शहर है आपका सिडनी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा सिडनी। उसके बाद देखिए माले किस देश की राजधानी है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि माले जो है ये मालदीव की राजधानी है। युगांडा की राजधानी का नाम क्या है? तो युगांडा की राजधानी कंपाला है। Option number C correct answer हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वर्तमान में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? तो ये है फ्रेंड्स कौन सी? बुर्ज खलीफा। अच्छा आप कमेंट करके बताइए कि बुर्ज खलीफा किस शहर में है, ठीक है, किस शहर में है, आप शहर का नाम लिख करके बताइएगा। अगला प्रश्न देखिए कि मसाई मारा नेशनल पार्क, ये नेशनल रिजर्व जो है कहाँ है? मसाई मारा जो है यह कीनिया और तंजानिया की सीमा पर स्थित है। तो देखिए ऑप्शन में आपको कीनिया दिया गया है, ठीक है, तंजानिया और कीनिया की सीमा पर स्थित है। साइबेरियाई आइबेक्स क्या है? तो साइबेरियाई आइबेक्स जो है यह एक प्रकार की बड़ी और भारी बकरियां हैं। Option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि सिंगापुर का पुराना नाम क्या है? अच्छा सिंगापुर जो है यह 1965 में मलेशिया से अलग होकर एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था, ठीक है, मलेशिया से अलग हुआ था सिंगापुर, ध्यान रखेंगे। और इसका पुराना नाम टेमासेक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम क्या है? तो सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम है प्रकाश मंडल। क्या नाम है? प्रकाश मंडल है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौर पृष्ठ यानी कि सूर्य के पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? तो ये 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, option number C right answer हो जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, आप लोग आंसर भी नोट, आंसर भी मैं दे दूंगा, कोशिश करूंगा अगर संभव हो तो आप लोग आंसर नोट कर लेंगे। निम्न में से किस ग्रह का, ग्रह को घूर्णन तथा परिक्रमण में एक समान दिन लगता है? तो यह ग्रह, ग्रह कौन सा है जिसके घूर्णन में और परिक्रमण में एक समान दिन लगता है? तो यह है बुध ग्रह। अच्छा बुध जो है यह सूर्य से सबसे नज़दीक का ग्रह है, ठीक है, इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं होता है। सी ऑफ ट्रांक्विलिटी कहाँ स्थित है? तो सी ऑफ ट्रांक्विलिटी यानी कि शांति का सागर इसको हिंदी में कहा जाता है, ये चंद्रमा पर है। और इसी जो सी ऑफ ट्रांक्विलिटी है यहीं पर जो है नील आर्मस्ट्रॉन्ग यहीं पर उतरे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है? तो यह है ध्रुवीय जलवायु, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
जीवाश्म का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? जीवाश्म का सबसे अच्छा स्रोत इसमें से हो जाएगा आपका तलछट्टी चट्टान। Option number A right answer हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश में सर्दियों के मौसम में भी वर्षा होती है? तो ये देश कौन सा है जहाँ सर्दी के मौसम में भी वर्षा होती है? यह देश है Norway. Option number B right answer हो जाएगा नॉर्वे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम डेनमार्क, आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन व फिनलैंड मिलकर के क्या कहलाते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, इसको कहा जाता है इन सभी को एस्कैंडिनेविया कंट्री। ठीक है, देखिए ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा एस्कैंडिनेविया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सर्वाधिक भू परिमाण वाला देश कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल की बात करें तो ये आपका रसिया का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत का स्थान सातवां है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। देखिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव पूछा गया है एमंडसन हो जाएगा। उत्तरी ध्रुव अगर पूछा जाता तो उत्तरी ध्रुव पर रॉबर्ट पियरे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कोआला भालू मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो देखिए कोआला भालू जो है यह मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? ये ऑस्ट्रेलिया में। अगला प्रश्न हमारा है कि माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप असम के किस जिले में स्थित है? तो माजुली जो है यह विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और यह असम की जोरहाट में है, ब्रह्मपुत्र नदी में। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि कोटोपैक्सी जो है यह कहाँ स्थित है? तो कोटोपैक्सी जो है ये कहाँ स्थित है फ्रेंड्स, इसका आंसर आप कमेंट करके बताएंगे, अपना स्कोर बताइएगा। वीडियो छोटा इसलिए बनाया जा रहा है ताकि सभी लोगों को सुविधा हो।